Hello everyone, welcome to learn with AQ. आज हम Windows 7 का जो लॉक पासवर्ड होता है वो आज हम क्रैक करना सीखेंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर ट्राई करूँ कोई भी पासवर्ड, तो जैसे मुझे याद नहीं है या मैं भूल गया हूँ, तो मैं इसको किस तरह से बेसिकली पासवर्ड को क्रैक कर सकता हूँ कि हमें पता चल जाए कि इसका पासवर्ड क्या है। तो इसके लिए आपके पास Kali Linux का वर्जन होना चाहिए 1.0.6, मैं वो यूज़ करूँगा और मैं इसको बूट कराऊँगा Kali Linux से, इसी ऑपरेटिंग सिस्टम को। अगर आप रियल टाइम एनवायरनमेंट में करना चाहते हैं तो आप इसको रूफस के थ्रू Kali Linux को आप बूट bootable USB बना सकते हैं रूफस के थ्रू, और इसको आप बूट करा के चेक कर सकते हैं। क्योंकि मैं VirtualBox के अंदर हूँ, मैं एक वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर काम कर रहा हूँ, तो मैं जो हूँ बेसिकली इसमें डिवाइसेस में जाऊँगा और ऑप्टिकल डिवाइस ड्राइव्स में जाके मेरे पास में ये वाला Kali Linux का वर्जन है, Kali Linux 1.0.6, मैं ये वाला ISO सेलेक्ट कर लूँगा और वो बेसिकली इसमें इंजेक्ट हो गया है। लेट सपोज कि हमने एक USB इसमें लगा दी है सिस्टम में, और अब मैं इसको बेसिकली रीस्टार्ट करूँगा यहाँ से। तो जब मैं रीस्टार्ट करूँगा तो वो बूट कराएगी Kali Linux के USB से, और यहाँ पर जो है वो Kali Linux आपके पास आ जाएगी। तो मैं पहला वाला ऑप्शन पे एंटर कर दूंगा लाइव, और Kali Linux जो है वो हमारे पास एक्चुअली जो है वो बूट हो जाएगी। तो आज हम बेसिकली Windows 7 का पासवर्ड बेसिकली क्रैक करेंगे हम, और लेट्स सी क्या हमें पासवर्ड मिलता है या नहीं मिलता। जैसे Kali Linux हमारे पास उसी सिस्टम पे, जिस सिस्टम पे विंडोज़ चल रही थी Windows 7, उसी सिस्टम पे बूट हो गई है। तो हम इसका टर्मिनल यहाँ से ऑन कर लेंगे, स्टार्ट करेंगे टर्मिनल को। मैं यहाँ पर से इसका थोड़ा सा स्क्रीन साइज़ इंक्रीज़ कर लेता हूँ ताकि आपको फॉन्ट साइज़ का नज़र आए। तो सबसे पहले जो मेरी हार्ड डिस्क लगी हुई है Windows 7 के अंदर, मैं उसको बेसिकली माउंट कराऊंगा अपने MNT के डायरेक्टरी के अंदर। तो यहाँ पर कमांड आएगी M O U N T mount slash D E V devices. SDA2 is the partition of my C drive, and uh, I'm going to mount it in MNT folder uh, directory, and I will press enter over here, and the file is mounted. Now we can go uh, in our GUI. Uh, हम यहाँ से प्लेसेस में जाएंगे और कंप्यूटर में चले जाएंगे यहाँ पर से, और यहाँ पर आ रहा होगा हमारे पास फ़ाइल सिस्टम और यहाँ पर हमारे पास आ रहा होगा M N T here is the folder. हम इसमें चले आएँगे और आप देख सकते हैं कि मेरी सीट जो है ड्राइव वो इसके अंदर आ रही है। Program program files program files x eighty six recovery recycle bin Windows और सारे यूज़र्स वो सारे आ रहे हैं, जो कि आपको सी में नज़र आते हैं। तो मैं यहाँ से विंडोज़ में जाऊँगा और मेरे पास यहाँ पर बेसिकली मैं जाना जाऊँगा, मैं इसको स्क्रीन साइज़ इंक्रीज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर हमारे पास आ रहा होगा सिस्टम थर्टी टू तो let me scroll down a bit system thirty two हमारे पास आ गया। सिस्टम थर्टी टू में हमारे पास एक कॉन्फ़िग का फोल्डर होगा, उसको हम एक्सेस करेंगे। यहाँ पर हमारे पास कॉन्फ़िग का फोल्डर है कॉन्फ़िग और यहाँ पर हमारे पास दो फाइल्स हैं basically SAM and system file. अब इन दो फाइल्स के पास मैं आया हूँ, ये क्यों आया हूँ? क्योंकि basically SAM file is the short form for security account manager. This is SAM file is the database file जहाँ पर uh, आपके सारे लोकल विंडोज़ के जो अकाउंट यूज़र्स होते हैं उनकी क्रेडेंशियल्स इस सैम फाइल में स्टोर होती है। और इस सी सैम फाइल को हम ओपन करेंगे और इसको ओपन करने के लिए इसकी ये इनक्रिप्टेड होती है तो इसकी भी एक की होती है और वो की होती है सिस्टम की फ़ाइल के अंदर इसकी की जो है वो होती है। तो इस वजह से हमने इन दोनों फाइल्स को क्या करना है, सेलेक्ट करना है और यहाँ से राइट क्लिक करके हम इनको कॉपी करेंगे और मैं इसको मिनिमाइज़ कर दूंगा और मैं राइट क्लिक करके डेस्कटॉप पे Kali Linux के मैं यहाँ पर एक फ़ोल्डर बना दूंगा टास्क के नाम से और इसको एंटर करूँगा और यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर देंगे इन दोनों फाइल्स को। अभी वो फाइल्स मेरे पास यहाँ पर पेस्ट हो चुकी हैं और तो सैम फाइल को ओपन करने के लिए मुझे पहले सिस्टम की फ़ाइल के हैश मुझे कलेक्ट करना होगा और जब मुझे इसका हैश मिल जाएगा देन मैं इसको जो है सैम फाइल को हम जॉन द रिपर के थ्रू बेसिकली इसको टूल को हम यूज़ करते हुए इसको क्रैक कर रहे होंगे। तो हम आ जाते हैं अपने टर्मिनल पे वापस और यहाँ पर जो है हम करेंगे एक कमांड लगाएंगे which is B K hive और जो हमारी सिस्टम की जो सॉरी हम यहाँ पर अभी पहले तो हम उसमें आएंगे डेस्कटॉप पे आएंगे C D desktop C D desktop और सी डी डेस्कटॉप के अंदर हमारे पास फोल्डर बना हुआ है टास्क का। हम यहाँ पर एल एस करेंगे तो ये दो फोल्ड दो फाइल्स बेसिकली हमारे पास आ रही हैं सैम और सिस्टम की, जो कि हमने टास्क के फोल्डर में रखी थी। नेक्स्ट हमने जो है वो यहाँ पर जो है वो कमांड चलानी है बी के हाइव की और यहाँ पर जो हमने सिस्टम की फ़ाइल ली थी, हम सिस्टम की फ़ाइल को सबसे पहले उसकी हैशेस जो है वो हम एक की के नाम से हमने एक फ़ाइल बनाई है। You can name anything you want इसकी जगह पे आप ए बी सी भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसका नाम की रखा है। तो मैंने की के नाम से इसको सिस्टम की फ़ाइल की, इसके अंदर जो की पड़ी है सैम फ़ाइल के लिए वो जो है वो इस सिस्टम की फ़ाइल में होती है तो वो की जो है वो एक्चुअली बाहर आ जाएगी। So here is the key hash वो हमारे पास एक हैश की आ गई है इसकी, ठीक है यहाँ पर और भी हमारे पास चीज़ें आ रही हैं तो हमारे पास जो है वो आ गई है। Now will do L S you can see new file is created with the name of key जिसके अंदर इसकी की पड़ी हुई है। नेक्स्ट हमने यहाँ पर करना है सैम डंप टू की कमांड है हमारे पास, जो कि सैम की अंदर जो है, जो भी चीज़ें हैं वो बेसिकली हम डंप कर देंगे एक एडिशनल फ़ाइल में। और सैम की फ़ाइल को ओपन करने के लिए हमने जो की की फ़ाइल बनाई थी, वो की का यहाँ पर हमने नाम देना है एग्जैक्टली द सेम अगर हमने स्मॉल में लिखा है तो हमने स्मॉल में ही यहाँ पर नाम देना है। तो हमने की में किया और इसका जो जो भी इसके अंदर जो पासवर्ड्स के जो फाइल्स हैं, जो हैशेस पड़े हुए हैं सैम फ़ाइल के अंदर, वो यहाँ इस पासवर्ड वाली फ़ाइल में आप आ, हमने अपेंड करा दिए हैं आगे इसमें जो है एक न्यू फ़ाइल क्रिएट करके हमने उसमें कर दिया है। You can name anything you can name anything over here but मैंने इसको यहाँ पर जो है वो पासवर्ड ही नाम दिया है। तो मैं यहाँ पर एंटर करूँगा और यहाँ पर जो है वो फ़ाइल क्रिएट हो गई है। Let me do L S again और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो फाइल्स आ रही हैं। So let me clear all clear this thing all clear all this thing और uh, मैं इसके बाद जो है John hyphen hyphen format equals to N T new technology और Password uh, जो मैंने पासवर्ड की फ़ाइल रखी थी वो कर दूँगा मैं। तो यहाँ पर से वो इसको बेसिकली जो है वो हैश को क्रैक करेगा और हमारे सामने बेसिकली पासवर्ड्स आ जाएँगे इसके। तो we have three users in bracket आप देख सकते हैं एक एडमिनिस्ट्रेटर का यूज़र है, एक गेस्ट है और एक अहमद कादिर का यूज़र है। और अहमद कादिर के यूज़र के सामने जो है, जो इसका पासवर्ड है वो बेसिकली उसने क्रैक करके सामने दे दिया है, जो कि है रेड हैट तो स्मॉल में लिखा हुआ है और मैं इसको जो हूँ अब यहाँ से अब मुझे क्योंकि पासवर्ड मिल गया है और मैं इसको अब यहाँ से रिबूट कर दूँगा और रिबूट हो रहा है। मैं अपनी USB को इजेक्ट कर लूँगा यहाँ से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं यहाँ से इजेक्ट कर लेता हूँ, अपनी USB मेरी इजेक्ट हो चुकी है और मैं यहाँ से एंटर करता हूँ। सिस्टम will restart. अब विंडो सेवन को रीस्टार्ट होके आ जाना चाहिए। अब क्योंकि मुझे पासवर्ड पता है, रेड हैट है इसका पासवर्ड, तो मैं इजीली विंडोज़ सेवन में जो है वो मैं लॉगिन हो सकता हूँ।
As you can see Windows का आ गया है ये lock screen R E D H A T Red Hat इसका पासवर्ड है और मैं लॉगिन करूँगा और मैं इस टाइम डेस्कटॉप पे आ गया Windows 7 के। So if you like this video do give me a thumbs up and please subscribe this channel if you are new over here. तो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाजमी uh, इसको लाइक करें। Thank you so much, stay blessed.